नमस्कार दोस्तों, Pathfinder में आप सभी का स्वागत है। मेरा नाम है डॉक्टर Mahipal Singh Rathore और आज इस वीडियो में मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा taliban की सो कॉल्ड सरकार के द्वारा अपने देश के election commission को डिसॉल्व करने के बारे में। तो afghanistan के निर्वाचन आयोग को taliban ने पूरी तरह से खत्म कर दिया है। 25 दिसंबर को यह अनाउंसमेंट किया गया था और ये election commission वहां का निर्वाचन आयोग है, जैसे भारत में election commission ऑफ इंडिया है, वैसे ही afghanistan में भी एक election commission की स्थापना करी गई थी कुछ साल पहले और इसने democracy की नींवें जमाने की वहां कोशिश तो करी, लेकिन अब उसे कंप्लीटली वहां से जड़ से उखाड़ फेंका गया है। आगे बढ़ें, इसको हम डिटेल में जानें उसके पहले मैं आपको बताना चाहता हूं कि टेलीग्राम चैनल्स पर आप हमारे पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। लेक्चर्स के जो पीडीएफ हैं वो मेरे टेलीग्राम चैनल या Pathfinder के टेलीग्राम चैनल दोनों जगह आपको मिल जाएंगे। Pathfinder यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि हमारे आने वाले अपकमिंग वीडियोस के नोटिफिकेशंस आपको प्राप्त हों और कोई भी lecture आप मिस ना करें। इस रविवार 2 जनवरी को जो Combat होने वाला है उसमें History के क्वेश्चंस मेरे द्वारा बनाए गए हैं, so do attempt the Combat questions. Combat का लिंक नीचे पहले कमेंट में आपको मिल जाएगा। अगर आपसे कोई एनरोलमेंट या अनलॉक कोड मांगा जाता है so you can use my name Mahipal as the unlock code. तो देखिए, afghanistan में democracy की शुरुआत कैसे हुई। 2001 में जब पहले taliban की सरकार को हराकर यूएस ने वहां पर अपना शासन स्थापित किया तो एक इंटरिम गवर्नमेंट वहां पर स्थापित करी गई थी हामिद करजाई की। उसके बाद वहां पर चुनाव होते हैं और इन चुनावों को रेगुलरली करवाने के लिए 2006 में एक इंडिपेंडेंट election commission की स्थापना करी गई। इस आयोग के नाम में इंडिपेंडेंट शब्द का इस्तेमाल किया गया ताकि afghanistan के नागरिकों को यह भरोसा रहे कि सरकार चाहे जिसकी भी है, लेकिन election commission हमारा हमेशा इंडिपेंडेंट रहेगा, अलग रहेगा। अब इस election commission को यह जिम्मा दिया गया था कि वो सभी प्रकार के इलेक्शंस को कंडक्ट करे, चाहे वो राष्ट्रपति के चुनाव हो या लोकल इलेक्शन, सभी का जिम्मा इस election commission के पास था। election commission के अलावा एक और संस्था बनाई गई थी जिसका नाम था इंडिपेंडेंट इलेक्टोरल कंप्लेंट्स कमीशन, यानी कि चुनाव के संबंधित कोई भी कंप्लेन है, शिकायत है, तो चुनाव तो ये करवा रहे हैं, तो इनके खिलाफ अगर कोई शिकायत है तो वो आप इस कंप्लेंट कमीशन में कर सकते हैं। तो अक्सर afghanistan के इलेक्शंस में यही देखा गया कि कई बार कंप्लेंट्स करी जाती थी। अब आखिरी बड़ा चुनाव जो इस election commission ने करवाया था that was in 2019। तो 2019 में afghanistan का प्रेसिडेंशियल इलेक्शन हुआ था जिसमें एक तरफ तो थे डॉक्टर अब्दुल्ला अब्दुल्ला और दूसरी तरफ थे सिटिंग प्रेसिडेंट अशरफ गनी। ये वाला चुनाव काफी कंट्रोवर्शियल था। पहली बात, इसमें टर्नआउट बहुत ही कम था, it was around 19% something, तो 20% से भी कम टर्नआउट, यानी कि 100 में से 20 लोग वोट डालने आए हैं, बाकी लोग तो वोट ही डालने नहीं आए। और चुनाव के पहले सिक्योरिटी सिचुएशन इतनी खराब थी कि कई रैलीज में सुसाइड बॉम्बर्स ने बॉम्ब्स डेटोनेट किए थे। इनफैक्ट अशरफ गनी खुद इसमें बाल बाल बच गए थे एक हमले में तो। और यहाँ पर देखा गया था कि इन हमलों के कारण, जिसमें taliban का भी रोल था, लोग चुनाव से दूर हो गए। लोगों को लगा कि चुनाव की रैली में या वोटिंग करने जाएंगे तो हमें मार दिया जाएगा, बम से उड़ा दिया जाएगा, so it is best to not go for voting. और ऐसे में 20% से भी कम टर्नआउट के बावजूद अशरफ गनी जीत गए। अब अशरफ गनी को जो वोट पड़े थे उसके बाद इनके ओपोनेंट अब्दुल्ला अब्दुल्ला ने इनके खिलाफ शिकायत करी। इन्होंने कहा कि ये 39 और 50% वोट वाला जो स्टैटिस्टिक्स बताया गया है ये थोड़ा सा डाउटफुल है। इनफैक्ट फर्स्ट राउंड की वोटिंग में इनके 50% भी नहीं थे, बाद में 50% हो गए थे। तो इनके खिलाफ अब्दुल्ला अब्दुल्ला ने कंप्लेन करी और मल्टीपल टाइम्स काउंटिंग करी गई थी। तो अशरफ गनी को पहले तो डिक्लेयर कर दिया गया था एज अ विनर, लेकिन उसमें रीकाउंट जब होता है तब फाइनली इनके बीच में एक समझौता हुआ कि दोनों मिलकर पावर शेयर करेंगे। तो afghanistan में election commission तो था, लेकिन अभी भी वो पूरी तरह से अपनी जड़ें नहीं जमा पाया था, उसकी क्रेडिबिलिटी इतनी ज़्यादा नहीं हो पाई थी कि उसके इलेक्शंस पूरी तरह से लोगों के भरोसे में रहें और जो भी रिजल्ट आता है उस पर पूरी दुनिया का भरोसा हो। तो इंडिपेंडेंट ऑब्जर्वर्स को भी भेजा जाता था यूरोपियन यूनियन जैसी संस्थाओं के द्वारा, ताकि इन इलेक्शंस पर निगरानी रख सके। 2019 के चुनाव के 6 महीने बाद फाइनली इन दोनों के बीच में एक समझौता होता है, जिसके तहत अशरफ गनी को afghanistan का राष्ट्रपति बनाया गया और अब्दुल्ला अब्दुल्ला taliban के साथ जो बातचीत चल रही थी दोहा में उसको लीड करेंगे, ये तय होता है। हालांकि इनका पूरा जो ड्रीम प्रोजेक्ट था सब खत्म हो गया, क्योंकि एक साल बाद वैसे ही taliban ने टेक ओवर कर लिया और इन दोनों को देश छोड़कर जाना पड़ा। लेकिन taliban के कंप्लीट टेक ओवर के पहले एक बात नोटिस करी गई थी कि taliban ने चुन चुनकर election commission के मेंबर्स को टारगेट करके उन्हें मार दिया था। 15 अगस्त 2021 को फाइनली जब afghanistan का टेक ओवर पूरा होता है तो अशरफ गनी सरकार गिर गई। अशरफ गनी खुद देश छोड़ के चले जाते हैं। कुछ दिनों के लिए उनके वाइस प्रेसिडेंट अमरुल्ला सालेह ने अपने आप को प्रेसिडेंट घोषित कर दिया था पंजशीर में, लेकिन अल्टीमेटली पंजशीर भी taliban के हाथों में आ जाता है और 8 सितंबर को ये भी पंजशीर छोड़कर चले जाते हैं। अब पिछले 5 महीनों से taliban का afghanistan पर शासन है। मैं इसे रिकग्नाइज्ड गवर्नमेंट नहीं कहूंगा क्योंकि दुनिया के किसी भी देश ने अभी तक taliban को ऑफिशियली रिकग्नाइज नहीं किया है, लेकिन फॉर ऑल प्रैक्टिकल पर्पसेस ये afghanistan का शासन अपने हाथ में लेकर देश चला रहे हैं, तो सरकार के रूप में ही काम कर रहे हैं। तो इन्होंने कई मंत्रालयों को बंद कर दिया है, जैसे कि मिनिस्ट्री ऑफ वुमेन्स अफेयर्स, तो महिलाओं के मामलों से संबंधित मंत्रालय को पूरी तरह शटडाउन करके इन्होंने एक नया मंत्रालय चालू किया, promotion of virtue and prevention of vice, यानी कि अच्छाई को बढ़ावा देना और बुराई को रोक देना या उसे नहीं होने देना। ये ऐसा डिपार्टमेंट है जिसने पहले भी रिलीजियस कानूनों को एनफोर्स किया था। जब पहले 96 से 2001 के बीच में taliban की गवर्नमेंट थी, उस समय भी ये डिपार्टमेंट एग्जिस्ट करता था और पब्लिकली अगर कोई दिख गया, बिना बुर्के के कोई महिला नजर आ गई, उस पर कोड़े बरसाना, कोई दाढ़ी नहीं रख रहा है ऐसे पुरुषों पर सज़ा का प्रावधान करना, ये सब काम इस मंत्रालय के अधीन आता था। तो ये मंत्रालय फिर से स्थापित कर दिया गया है और ऐसी उम्मीद करी जा रही है कि धीरे धीरे जब दुनिया की नज़र taliban से हट जाएगी, न्यूज़ साइकिल से taliban धीरे धीरे पीछे चला जाएगा, तब ये इस प्रकार के स्ट्रिक्ट पनिशमेंट्स को फिर से लागू करेंगे। हाँ, लेकिन एक दूसरा नज़रिया ये भी है कि अब मोबाइल फ़ोन, इंटरनेट का ज़माना है, तो इस प्रकार की स्ट्रिक्ट पनिशमेंट शायद taliban फिर से कभी नहीं ला सकता, क्योंकि अब जो भी होता है काफ़ी कुछ मोबाइल पर वीडियोस अपलोड हो जाते हैं। अब taliban के शासन ने रिसेंटली इंडिपेंडेंट election commission और इंडिपेंडेंट इलेक्टोरल कंप्लेंट्स कमीशन, इन दोनों को भंग कर दिया है, इन्हें डिसॉल्व कर दिया गया है। और taliban के स्पोक्स पर्सन ने कहा कि इन कमीशंस की कोई आवश्यकता ही नहीं है क्योंकि हमें कोई चुनाव करवाने नहीं है। अगर कभी भविष्य में आवश्यकता महसूस होती है तो फिर हम फिर से इन कमीशंस को बना देंगे। लेकिन afghanistan के सभी सीनियर पॉलिटिशियंस का यही कहना है कि अब afghanistan में taliban के रहते तो कभी चुनाव होने नहीं वाले हैं, क्योंकि taliban democracy में बिलीव ही नहीं करता और ऐसे में afghanistan का भविष्य democracy के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी अंधकारमय नजर आ रहा है। taliban ने जैसे ही afghanistan पर अपना कब्जा जमाया था, उसी समय दुनिया के ज़्यादातर देशों ने afghanistan को कट ऑफ कर दिया था। अमेरिका जैसे देश में जो पैसे थे afghanistan के फंड्स थे वहाँ पर 9.5 बिलियन डॉलर उन्हें रोक दिया गया था। और अब afghanistan की हालात काफ़ी ख़राब हैं, इकोनॉमी पूरी तरह से चरमरा गई है और लोगों के पास खाने पीने की वस्तुएं नहीं है, उसके लिए भी पैसा नहीं बचा है। तो afghanistan इस वक्त एक ह्यूमैनिटेरियन क्राइसिस में जा रहा है। कारण क्या है कि दुनिया के ज़्यादातर देशों ने afghanistan पर सैंक्शंस लगा दिए। इनफैक्ट यूएन ने सैंक्शंस लगाए हैं, सिक्योरिटी काउंसिल के कारण ये सभी प्रतिबंध लगाए गए हैं कि कोई इनके साथ व्यापार नहीं करेगा। लेकिन अब यहाँ पर भी इसको देखने के दो नज़रिए हैं। पहला ये कि जब भी इस प्रकार के प्रतिबंध लगाए जाते हैं तो दिक्कत सरकार को नहीं, आम लोगों को होती है। आम लोगों के साथ साथ बच्चों के, महिलाओं के खाने पीने की वस्तुएं की जब कमी आती है तो उनको ज़्यादा दिक्कत होगी। और दूसरा ये कि इस तरीके से सरकार पर दबाव बनता है, तो जब लोग भूखे होते हैं तो अक्सर बगावत ही होती है, रिवोल्ट्स होते हैं, दुनिया में यही देखा गया है। तो ऐसे में सरकार पर प्रेशर बनता है। तो इस तरह के सैंक्शंस देखो ईरान के केस में तो काम कर गए थे, लेकिन अब ये सवाल उठता है कि क्या afghanistan में ये काम करेंगे? आप लोगों को क्या लगता है कि ये सैंक्शंस काम करेंगे? और इन सैंक्शंस में कुछ राहत दी जा रही है तो सेंट्रल एशिया, पड़ोसी देश afghanistan के, भारत भी इन्हें अनाज मुहैया कराने के लिए बात कर रहा है। तो पिछले हफ्ते मैंने इस पर एक lecture भी बनाया था, आप चाहें तो इसे देख सकते हैं। मैं जानना चाहूँगा कमेंट्स में कि आप लोगों का क्या कहना है कि ह्यूमैनिटेरियन एड ऐसे देशों को देनी चाहिए जहां की सरकारें ओपनली वायलेंस को सपोर्ट करती हों, या फिर आम जनता को परेशान नहीं करना चाहिए, इस फिलॉसफी में आप बिलीव करते हैं। दोनों में से जो भी आपकी राय है कमेंट्स में जरूर रखिए रखिए। भाषा की मर्यादा बस बनाए रखना। पीडीएफ आप यहां से डाउनलोड कर सकते हो। Pathfinder चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना ताकि मेरे आने वाले मिडीवल हिस्ट्री के लेक्चर्स के नोटिफिकेशंस आपको प्राप्त हो सकें। 1 जनवरी से ये कोर्स शुरू हो रहा है। प्लस प्लेटफॉर्म पर मेरा Post Independence History का कोर्स स्टार्ट हो चुका है, इसको भी आप ज्वाइन कीजिए। इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। इसको ज्वाइन करने के लिए आपको प्लस या आइकॉनिक दो, दो में से किसी एक सब्सक्रिप्शन को अवेल करना होगा। तो देश के बेस्ट एजुकेटर्स Unacademy प्लेटफॉर्म पर लाइव पढ़ाते हैं, इनसे पढ़ने के लिए आप इन सब्सक्रिप्शन को अवेल कर सकते हैं। 1 ईयर सब्सक्रिप्शन लेने में फायदा ये होगा कि you will get notes plus test series free. तो महिपाल कोड का इस्तेमाल करोगे तो 10% यहाँ डिस्काउंट भी मिलेगा। ऑप्शनल के सब्सक्रिप्शन भी अवेलेबल हैं। ऑप्शनल और जीएस का कंबाइंड सब्सक्रिप्शन अगर आप लेते हैं तो आपको ये 55,000 रुपीज़ में अवेलेबल होगा। हर वेडनेसडे को नए बैचेस बनते हैं, तो बुधवार को 29 दिसंबर से जो नए बैचेस बने आप उन्हें ज्वाइन कर सकते हैं या फिर नेक्स्ट वीक के बैचेस को ज्वाइन कर सकते हैं। 31 दिसंबर को एक काफ़ी बड़ा अनाउंसमेंट आ रहा है, इसके लिए वेट करिए, स्टे ट्यून्ड। ईएमआई ऑप्शन पर आपको ये सभी कोर्सेज Unacademy के अवेलेबल होंगे। Do check out the EMI process by clicking the link in the description. पहला लिंक है। हमारी दो फ्री टेस्ट सीरीज हैं, इनको ज्वाइन कीजिए, प्रीलिम्स का स्कोर इंक्रीज कीजिए। Thank you very much for watching this. Have a great day.